वेलकम टो स्टडी डाट कॉम और यूटीब चैनल माई डियर फैन आज हम बात करेंगे बीएट के 2018 के कुश्चन पेपर को ले करके यानि बीएट सेकंड समेस्टर में आपका 2018 में जो पेपर हुआ था उनको लेकर आज यहां बात की जाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं बीएट सेकंड समेस्टर इग्जामिनेशन 2018 न्यू कोर्स ठीक है ओर कोर्स कैसा था आपका उसमें यही पेपर 70 मार्क्स का आता था ठीक है यह 70 का था और 30 जो थे आपके प्रैक्टिकल अलग से थे यहां पर यह 80 मार्क्स का है और 20 आपके अलग से कॉलेज की तरह आप से प्रैक्टिकल मार्क होंगे यहां पर देखेंगे यह हमारा जो होगा पेपर first और second याणी subjective knowledge and pedagogy of school subject का है ठीक है इसमें आपने जो भी चूस किया होता है पेपर कहने का मतलब है जो भी आपने subject of paper लिया होता है जैसे आप science side है तो आप science side चूस करेंगे अपने paper के लिए art side है तो art side में आपने कौन कौन से paper चूस की है ठीक है अगर आप commerce से हैं तो commerce के बेस भी होगा तो यहाँ पर बात हम करेंगे subjective knowledge and pedagogy of school subject पेपर first and second जैसा कि इसमें लिखा हुआ है यह science के student के लिए यानि biology का है इसके बाद other जो भी होगा वो paper बताया जाएगा इसमें आप देख लीजिए बिल्कुल वैसे ही paper है 80 marks का है इसमें पहला notes देख लेते हैं note में क्या दिया है answer five questions in all question number one is compulsory besides this attempt one question from each unit note में दिया हुआ है कुल पांच प्रशनों के उत्तर दीजिए question संख्या एक अनिवार है इसके अलावा प्रती किकाई से एक प्रशन कीजिए ठीक है यानि फर्स्ट पार्ट जिसमें एक से आठ है यानि वन टू एट कोशन होंगे टोटल कंपल सरी पार्ट है आपका वैसा ही बिल्कुल प्रोसेस है जैसे भी एट फर्स सेमेस्टर का मैंने बताया था इसमें एट कोशन होंगे ठीक है आपकी एट कोशन है और फॉर मार्क का एक कोशन होगा तो फॉर इंटु एट इस इस तो 32 मार्क का ठीक है इसमें पहला दिया हुआ राइट शॉर्ट नो दूसरा है राइट नोट ऑन बायलोजी लैब टिपड़ी लिखिये जी विज्ञान प्रियोक शाला ठीक है इस पर आपको टिपड़ी लिखने है आगे देखेंगे कोशन सी फिर है आगे आपका सी कोशन वाट आर दा वेरियस स्टेज़स ओफ माइक्रो टीचिंग सूक्ष सब्सक्षर के विभी नसोपान क्या है यह है आपका कोशन फीर है आपका कोशन अमदी विएस थाइराइट ग्रांट लुकेटट and what is its function ठीक है यह कोशन है आपका यानि थाराइट कुरंथी कहां स्थित होती है वा इसके कारे बताईए यह है आपका कोशन कोशन नमबर E देखेंगे differentiate between aerobic and anaerobic respiration ठीक है यह कोशन E हो गया यानि आक्सी तथा अनक्सी सोसंद के बीच अंतर बताईए फिर कोशन नमबर F देखेंगे कोशन नमबर F दिया है वाइल सेलेक्टिंग अब लोजिकल साइन्स टेक्स्ट बोक यानि जीव विग्यान विशय की पार्थी पुस्तक चयान करते समय किन कार्गों को ध्यान में रखना चाहिए यह कोशन F हो गया आप कोशन G देखेंगे आपका वाट इस ओजोन लेयर डिप्लिशन ठीक है ओजोन परत शरड से क्या तात पर है यह है आपका कोशन आगे देखें कोशन नमबर H कोशन नमबर H दिया हुआ है आपका इसमें दिया है राइट अबाउट दा नीट एंड क्लासिफिकेशन ओफ ओडियो विज्वल एड्स यानि स्ट्व विद्रस सामगरी की आवशकता तथा वर्गी करण के बारे में लिखिए तो दोस्तों यहाँ पर आपकी बात हो गई वेरी शॉर्ट सॉर्ट आपकी 8 तकी थे आप देख़े जिन कोछनों को आगे शुरू करेंगे हम युनिट कोशन यानि युनिट 1st क्या कुछ आया था यह सेकेंड समेस्टर को इसमे युनिट 1st में दिया हुआ यानि सेकेंड कोशन है ये क्यूंकि फिर्स कोशन में आपके यहां पर दिया हुआ है दूसरा यह यूनिट फर्स्ट का पहला कोशन था दूसरा दिखेंगे यह यूनिट फर्स्ट के दो कोशन थे जो कि आपका एक कोशन बारा नमबर का है यह चोईस पार्ट है और आपको इन दोनों में से एक अटेम्ट करना है ठीक है आगे देखेंगे यूनिट फू यूनिट फू में क्या कुश दिया हुआ है इसमें का फूर कोशन है फू वास मेंडल वाई ही सेलेक्टेड पी प्लांट्स फॉर हीस एक्सपेरिमेंट डिस्क्राइब दा लॉस लॉस ओफ हैलिडिटी प्रोपोस्ट बाई मेंडल ठीक है कह रहा है मेंडल कौन थे उन्होंने मटर की पौधे को अपने प्रियों के लिए क्यों चुना मेंडल के अनुआनशिक्ता के नियूमों की व्याख्या कीजिए ये कोशन फूर था जो यूनिट फू से था कोशन फाइफ है इसी में यानि यून टू में है आप देख सकते हैं इसको हिंदी में देख लेते हैं इसका क्या मतलब है हिंदी में दिया हुआ है आपका पोशड किसे कहते हैं पौधों में 100 पोशी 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 के विभिन तरीकों की व्याख्या कीजिए ये आपका कोशन था जो यूनिट टू से था आगे देखेंगे यूनिट थी में क्या कुछ दिया हुआ है यानि सिक्स कोशन है इसमें Define the term curriculum, differentiate between curriculum and syllabus, discusses the different principles of construction of biological science curriculum at school level कहने का मदब है पाठी करम को परिभासित कीजिए, पाठी करम तथा पाठी विवरण में अंतर स्पस्ट कीजिए, स्कूल सर पर जी विज्ञान पाठी करम निर्मार समंदे विभिन सिद्धानतों की चर्चा कीजिए तो ये था आपका unit third का question, इसी में है seven question, seven में देखते हैं what is problem solving method, explain in detail its different steps, merit and demerits, समस्या समाधान विदी क्या है, इसके विभिन चर्णों गुणों वा दोशों की विस्तत व्याख्या कीजिए ठीक है दोस्तों ये था आपका unit third, जो की इसमें भी आपके, इसमें सभी पार्टों में आपको एक एक ही choice में करना होगा, जो भी आपको सही लगे जो अच्छे से आता हो, देखेंगे unit fourth आपकी, unit fourth में eight question है आपका, what is evaluation, explain its characteristics, types and functions in detail, मुल्यांकन किसे कहते हैं, इसके प्रम question number nine, question number nine, what is an achievement test, write about its main types, prepare an achievement test of any class, यानि आपका six से seven तक की, six to seven, उपलब दी परिक्षर क्या है, इसके प्रमुप्रकारों के बारे में लिखेंगे, किसी भी एक कक्षा, यानि six से seven, six, seven eighth में से, का एक उपलब दी परिक्षर तयार कीजिए, ठीक है, कक्षा छे का करिए, य आठ का इन तीनों के बीच में किसी भी एक अक्षा को आपको तयार करना होगा, उपलब दी परिक्षर, तो दोस्तों, यहां पर बात हो गई आपकी जो बायोजिकल पेपर था, यानि यह आपका subject knowledge and pedagogy of school subject का था, जिनका भी बायो से है, तो उनके लिए question paper था, second semester of 28, ठीक ह तो question paper आप एक बार और अच्छे से देख लीजिए, I hope दोस्तों, आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया हो, अगर कोई दिक्कत है, तो please आप comment करके, अपने दिक्कत और अपने सुझाव भी दे, ठीक है, मिलते हैं अपने next वीडियो में, यानि अभी आपको हम question paper ही नोटिफिकेशन के लिए bell icon प्रेस करें मिलते हैं अपने next वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you friends, keep watching and share to others.